डाक्टर प्रदीब कुमार बाल मुच्चू यह धन्यवाद उपसवापति मौध है आज हम एक महत्पून विशापर बात करें चर्चा करें और यह मानो संसादन विवाग एक ऐसा विवाग है इतना महत्पून विवाग है जो देश का भविश बनाता है यह विवाग पर बड़ी जिम्मेदारी है कि आने वाले शमय में कैसा देश कैसा भारत हमारा होगा इसको तैक करता है हमारे बीजीपी के साथ ही उज्वल भारत की कल्पना करते हैं नारा देते हैं उन्नत भारत की और इसके लिए उन्नत भारत उज्वल भारत के लिए बहुत जरूरी है कि हम एजुकेशन का न्यू ऐसा रखें कि आने वाले भविश में जो बच्चे हम तयार करें जो देश हम तयार करें वो इतनी ताकत के साथ काम करें कि दुनिया में हम आगे बढ़ते नजा रहें अभी हमारे साथी जाजी कह रहे थे कि बीजेपी के सरकार बहुत कुछ कर रही है और जिसको बताना बहुत जरूरी है मैं समझता हूँ कि अगर आप अच्छा काम करेंगे सरकार अच्छा काम करेंगे जुकेशन के चेतर में तो अपने आप लोगों को पता चलेगा बहुत प्रचार करने का उसकता नहीं है आप जो बाते कह रहे थे अगर आप बहुत कमिट्मेंट है कि भाई हम भारत के बच्चों को अच्छी सिक्षाद एक अच्छी तालीम देंगे तो सभावी कहा कि वहाँ पैसे भी ज़्यादा लगेंगे अगर आप बजट को देखें तो यूपिय की सरकार जब थी 12-13 में उस समय हम लोग ने 18% बजट को एजुकेशन के बजट को बढ़ाया था अग 13-14 को देखें तो फिर 8% बढ़ाया था और जब आपकी सरकार आई 15-16 में तो आप 24.68 कम कर दिये बजट में और तो और इस साल 16-17 की देखें तो 828271 से घटा कर 69 074 करोड रुपया कर दिया इस बार भी आपने बजट कर घटा दिया और आप कहते हैं कि हम इस देश को उजवल बनाना चाहते हैं अगर आपके पास पैसे नहीं रहेंगे तो आप कैसे काम करेंगे सर्फिक्षा की अभ्यान की बात करें तो आप 24.14 कम कर दिये परसेंटेज मिड़े मिल की बात कर तो उसमें पैसे 16.4 आपने पैसे कम कर दिये और अगर पूरे बजट को देखें तो जो मुझे जानकारी है कि पचास हजार क्रोल की डिमांड आपने की थी विभाग ने किया था मंत्री जी ने किया था मगर मंत्राले से वित मंत्राले से मातर 22,000 को मिले अब समझ लिजी से कमिटमेंट आपका करनी और कत्नी में कितना फरक है आपको लगता है कि 55,000 कोड़ रुपया खर्च होंगे मगर सरकार आपको सरी 22,000 कोड़ रुपया देती है ये तो आपका तश्वीर है आप कहते कुछ है मगर अगर इमांदारी होती तो 55,000 कोड़ रुपया आप खर्च करते आज हम सुरू से करें कि जो पहले क्लास में प्राइमरी क्लास में एडमिशन मिलते हैं अगर अभी स्कूल का मौसम ठीक अभी चल रहा है थोड़ा दिन पहले पहले क्लास के एडमिशन के लिए हम लोग के पास बहुत पहरी भी आते हैं कि अच्छे चो स्कूल है उसकी कमी इतनी ज़ादा है कि लगता है कि पैरेंट्स इतना परिशान रहता है कि कैसे मेरा बच्चा के एडमिशन अच्छे स्कूल में हो जाए और जहां तक सरकारी स्कूल की बात है, सरकारी स्कूल की हलत तो ऐसी है कि जो टीचर वहाँ पढ़ाते हैं, वो अपने बच्चों को वहाँ नहीं पढ़ाते हैं वो चाहते हैं कि अपना बच्चा जाएगा पबलिक स्कूल में इंग्लिज मीडियम में जाएगा, कॉंवेंट में जाएगा, वो अपने स्कूल में नहीं पढ़ाएगा, अपने बच्चें को, और अभी आपने लॉट्री को सिस्टम शुरू कर दिया, कि भाई, पहरी भी होती है, लॉट्री करेंगे, अच्छी बात है, लॉट्री में गरी तो ठीक ठीक बात करें इसलिए मैंने का कि कहीं तो गलबड़ी है अगर उसके बच्चे को हरसमे अच्छी स्कूल में कैसे बिसे मिल जाता है आज करीब करीब 35 मिलियन बच्चे इसकूल नहीं जा रहे हैं जो 6-14 वरस के हैं अगर ये बच्चे भी स्कूल जाना शुरू कर दे तो जो मैंने कहा कि पहली स्कूल से कैसे दाखिला में कितने दिक्कते होती है अगर ये जो बच्चे 35 मिलियन जो बच्चे नहीं जा रहे हैं अगर वे बच्चे जाना सुरू कर दे तब तो फिर देश का क्या हो का समझे लिए बच्चों का क्या हो का समझे लिजिए इसकू में कि कैसे क्वालिटी में इंप्रूफ करें ताकि गाओं के बच्चे जो द्यात में रहते हैं वहीं पर अच्छी तालीम उग्रहन कर सके इसके लिए आपको परिश्रम करना पड़ेगा अगर सरकार अलग लग सरकार अलग लग नौंस बनाती है प्राइमरी स्कूल के लिए यह कहा जाता है कि एक किलोमेटर का अंदर बच्चों को स्कूल मिलना चाहिए अगर आप देखें तो क्या इस्तिती है क्या एक किलोमेटर का अंदर में एक से पांथ जो प्राइमरी स्कूल है वो शिच्छा बच्चों को दे पा रहे हैं या फिर मिडल नुसल के बात करें किलोमेटर के रिडियस में कि आम दे पा रहे हैं कता ही नई जो और को शिच्छ के भी कमी है मिए आठ टीचर टीचर स्टेनिंगं इस्सूसन्ट जो है उनकी भी कमी और जो रेशियो है करीब करीब जो आश्रकारी आखळे बताते हैं टीचर और बच्चों का रेशियो जो है वो करीब थर्टी सेवन परसंट चेक तम है आपका सिर्फ आप फुल्फिल करते हैं 63 परसंट कहने का मतलब कि आपके पास टीचरों की सक्त कमी हैं करीब करीब सर्फिक्षा 92 को देख लें तो 6 लाग टीचरों की जगे खाली है वेकिंसी पड़ी हुए 6 लाग बच्चे सर्फिक्षा 92 को अगर सेंट्रल स्कूल की बात कर लें तो उसमें करीब साले साथ अच 7,398 पोस्ट खाली पड़े ह हुए प्राइविरी स्कूल को देख लें, मिडल स्कूल है, उसमें पांच कलास एक के पांच कलास रहें में तो टेचर हैं इतनी कमी रहेगी तो हम वो कल्पना नहीं कर सकते जो आप सोच रहे हैं कि उजवल भारत होगा ऐसा उन्नत भारत होगा इसकी कल्पना हम लोगों को नहीं करनी चाहिए और तुर यहां पर कोई सिस्टाम ऐसा नहीं है जो टीचर एक बार पाउंट हो गया उसको रिफ्रिसर को कि नएने टेक्निक आते हैं नएनी चीज़ें आती हैं उससे आपका टीचर जो है वो कैसे ही कुप्ट हो और उसके लिए जरूरी है कि आप बीच-बीच में यह रिफ्रसल कोर्स कराएं तुक्चरों को आज एक महत्मूर भी से अभी डाइट अफ एडिकेशन आया 2009 में और उसमें अधिकार दिया गया बच्चों को शिक्षा मिलेगी फ्री शिक्षा मिलेगी अच्छी बात है मगर उसमें यह कहा गया कि एक से आट तक जो बच्चे हैं उसको आप फेल नहीं कर सकते उसको पास करना ही पड़ेगा यह कहीं ना कहीं मैं इसके पूरे विरोद में नह महत्मुन चीज है कि जो बच्चा फेल नहीं करेगा ठीका परता चला जाए फड़ता चला जाएगा वो बच्चा भविस क्या बनाएगा जब डस में जाएगा तो टक जाता है नौ में गैने के वी निचे पास नहीं जाता है इसलिए कि वह समस्ता है क्पास होएं गरजेन कि पढ़र भी करता कि भूए आपास हो रहा अगर इसके बिरोदमी करने हो कि नहीं सबको पास नहीं करना चाहिए इसको नीचे करना चाहिए आठ एठ क्लास थक बच्चा छे के बाद फ्रण न्यू मजबूत होनी चाहिए उसके अगर मच्बूत नहीं करेंगे तो आने वाला मेरा भुष्ट खराब हो जाएगा अभी तो 2009 में एक आया ना अगर 12 साल पंदरा साल के बाद हम देखेंगे जो क्वालिटी जो बच्चे आपको मिलने चाहिए थे वच्छे बच्चे आपको नहीं मिलेंगे इसलिए इसको कम से हम तंपल सरी करें तो थोड़ा प्यार और थोड़ा डंटा दोनों करना चाहिए कि हम लोग की जिमेदारी है कि अच्छे बच्चों को तालीम देए आज अगर बच्चे पढ़ते हैं मेट्रिक पास कर लिए हम देखेंगे हैं कि दस पास करने के बाद में अगर कोई चाहता है कोई चाहता है कि नहीं हम साइंस पढ़े तो इसको नहीं मिलता परॉचनिटी इसलिए कि कहीं परसंटेज मार्क है या फिर कहीं कम सीचे हैं यह इस्थिति है और बच्चा जो है अपने मन मुताबिक पढ़ना पढ़ाई नहीं कर सकते हैं, इसलिए कि वैसे college उसको नहीं मिलते हैं, आज इस बात कि आओ सकता है, हम लोग को प्रयास करना चाहिए, जो हम चाहते हैं वैसा ही शिक्षा ग्राण करें, है दिक्कते आएंगी, मगर प्रयास सुरू करना पड़ेगा, तो इसमें हम लोग जरू मार्स जो मिलता हो देखना चाहिए मगर मार्स अच्होंडे के ऐद मी अगर हमको साइंस पढ़ने से बन्चित होना पड़े यह जुखाद बात है अग मैं पस परसंडेज मार्स है न हम को जरूर वह पढ़ने जो हम चाहते हैं को पढ़ने पढ़ना मिलना चाहिए अभी कि अगर हम लोग बात करें तो यह सब लोग जांते हैं कि सब भारत ही चाहते हैं स्मौल मिनि सस्ता और अच्छा मिनि राद्ज सबां कि अर देर आदेर सब्वार्ट का इजूकेशन कंदर विदला को किंदर विदिला मा अदियम से हम लोग को मिलती है और जब यूपी के सरकार थी तो हमलोग का टार्गेट आप 500 कंदर विदिला हम लोग खोलें मगर जब यह सरकार बदल गई तो जो 500 का टार्गेट खतम हो गया अब इसमें कोई पैसा ही नहीं सरकार दे रही है अभी एक सवाल हम लोग ने पिछले बार किया था यह स्टार कोश्चन था मारा 48 इसी 28 अप्रील का उसमें मंत्री जी ने जवाब दिया अभी तो शुरू आवर टू मिनिस मंत्री जी जवाब दिया कि जो ट्राइबल छेत्र हैं और जो अगरुवाद छेत्र हैं वह उस जगापे हम लोग सेंट्रल सुल खोलें उसमें 34 का एनक्षर आपने दिया 34 है हम से आप से जाना चाहेंगे कि हम हमारा जहारकंड उगुरवाद प्रवावईद भी है और पूरा ट्राइबल छेत्र है और वहां पर एक भी लिस्ट में 34 में उसका नाम भी नहीं है इसलिए मैंने का कि आज इस बात की बहुत हो सकता है कि मैंने का कि क्वाल्टी एजुकेशन सस्ता अजुकेशन केंडर वि विद्धाला है और खोलें उसी तरह कस्तूर्बा गांदी एक ऐसा विद्धाला है जहां पर बच्चे जो वन्ची समधाय के बच्चे हैं चाहिए इसी है इस्टी है ओबीसी है माइनिटी है वैसे 75 परसनल बच्चों को उसमें एडमिशन दिया जाता है और रिजर्व रता हो उसके लिए मगर मगर उसमें देखें तो सरकार उस चेकर में भी कस्तूर्बा गांदी को भी खोलने के लिए उसमें अच्छा जल्ड मिल रहा है और वैसे बच्चे जो मैंने काई डिप्राइबेसी है इस बच्चे लोग को एडमिशन मिलता हो उसमें तो उसको ज्यादा खोलने के आओ सकता है मगर उसमें भी सरकार बड़ी धीमी है और सरकारों खोला नहीं चाहती है कि और अधिक हम इसमें खोले है और जो मोडल स्कूल की बात है उसमें तो बड़ी सरकार ने कहे दिया है कि 6,000 मोडल स्कूल जो बेकवर्ट डिस्टिक में खूलने का कारिकरम कि अच्छी प्रवार्मेंट को भी पैसा स्टेट गवर्वन्मेंट को खोलने के लिए मॉडल शुप फोलने के नहीं देंगे तो यह समझ सकती मैंने इत तस्वीर दिखाने का प्रयास कि एक इस सरकार कहती है कि हम ऐसा कुछ करें के मगर तस्वीर आगर देखेंगे तो ऐसा क कुछ करता हुआ नजर नहीं आ रहा है आज अच्छी अच्छी इंसुसेंट की बात कि में फोले सब्दों में अपनी बातों को रखोंगा बोट-बोट सारे लोगों ने काया कि हायर एजिस्टेशन के बारे में अभी जब यूपी की सरकारती हमारा फ्लेक्षी प्रोग्राम कि आएटी खोलना अब इनको जब सरकार आई तो इनको इनों आगे बढ़ाया और इनोंने एनॉस्मेंट किया कि हम पांच आएटी खोलेंगे और उसके लिए इनोंने प्रोविजन किया एक हजार क्रोड और जब की डिप्यार बना तो दी ओके दो मिट सर जब दी नो प्ली ग्रोड दी ऐब चुपलेंगे और प्रोवाइट करते है तो दो इजार नो इसलिए आपको तो दो हजार दो सर रुपया देना चाहिए ना तब खुलेंगी आपके बनेगा दो आवर लोग बात करने के लिए किये इसलिए अब बाइटी दो मिट सर ख़्यम करते जब साल में एक ही बात करके खताम कर देंगे जो बहुत महत्मून हम समझते हैं मंतरी जी से हम रोद करेंगे तोड़ा द्यान दे इसलिए कि अभी जो स्कूल स्कूलीं चल आगा जो सिस्टम है आज इस बात की बहुत सकता आपकी सरकार भी स्किल की बात करती है हम आपको सुजाओ देना सिर्फ चाहते हैं कि स्कूल में ही हाई स्कूल में ही बच्चों को स्किल का कोई सब्जेक्ट आपके ताकि आने वाले हैं बच्चे को थोड़ाना थोड़ा स्किल में और तभी जाके हमको लगता आने वाले स्कूल में ही तब जाके आप समझे कि आप जो चाहते हैं कि